स्वागत है आपका Career Academy के यूट्यूब चैनल पर तो इस क्लाश में मैं आपको एस्टैट में जो PGT लेवल का एक्जाम था 2015 में हुआ था या 2016 में हुआ था उसको सॉल्व करूँगा तो इस में मैं आपके 30 कोश्चन जो चैल्ड वेल्पेंट और पेडगोगी के जो कोशन आते हैं उनको सॉल्व करूँगा तो स्टार्ट करते हैं फरस्ट कोश्चन से पहला कुशन है वर्तमान सिक्षा व्यक्ति को जीवन से अलग करती है क्योंकि प्रेजेंट डे एजुकेशन कट आफ दा मेन फ्रम लाइफ बिकॉज यानि वर्तमान सिक्षा जो है जीवन को या व्यक्ति को जीवन से अलग कर देती है क्यों तो पहला अंसर आएगा यह जीवन का समगर भाग नहीं है यानि जीवन में अंतरिक भाग नहीं है उसका यह व्यक्ति को दाना पानी देने में असमर्थ है unable to provide bread and butter to men यह व्यक्ति को नौकरी देने में असमर्थ है unable to provide job to men यह व्यक्ति की मूलभूत आवश्क्षताओं की पूर्ति करने में या नहीं करती उनकी unable to fulfill the basic need of men तो इसमें D option यानि 4 option सही आएगा यानि वर्तमान सिक्षा जो है बहुत सी ऐसी मूलभूत आवश्कताओं हैं जिनकी पूर्ति नहीं कर पाती जो नैतिक समाजिक हमारी मानसिक अवश्कताओं हैं या आर्थिक और कौशल अवश्कताओं हैं उनकी पूर्ति ये नहीं कर पाती next question आता है सिक्षन की आधनिक संकल्पना के नुसार एक अध्यापक को मुख्य भूमिका निभानी चाहिए according to modern concept of education the teacher should play mainly the role of यानि teacher को किस प्रकार भूमिका निभानी चाहिए एक दार्षनिक की, philosopher की, मित्र की, friend की, कार्य सहभागी की, working partner की, अनुदेशक की या instructor की तो सबसे बैटर आएगा मित्र यानि teacher जो है student का मित्र होता है या मित्र होने के नाते उसे पढ़ाना चाहिए एक सहयोग पूर्ण, एक प्रेम पूर्ण तरीके से अगर पढ़ाय जाए तो वो teaching जो है सबसे बढ़िया मानी जाती है next question है जी, एक विशय पर सरवार्दिक आदुनिक कृत, सूचना किस स्त्रोत से प्राप्त होती है which source will provide maximum and up to date information about a subject यानि एक विशय से संबंदित, सबसे आधनिक और सबसे ज्यादा सूचना हमें कहां से मिलेगी विश्वकोष यानि इंसाइक्लोपीडिया से, internet, नविन्तम अकादमिक पत्रिकाएं, लेटेस अकेडमिक जर्नल्स, अंतर रास्तिय सम्मेलन, international conference तो इसमें आपको बता है, internet पे जादा से जादा और बहुत ही up to date चीजे मिलती है, internet आएगा इसका सही answer next question आता है हमारा, fourth, आपकी कक्षा के कुछ चात्रों का ध्यान पढने से हट गया है आप उनका ध्यान पुन केंदरित किस और कौन से उपाई से करोगे some student of your class have become inattentive, which strategy would you use to regain their attention यानी ये जो प्रशन है ये अवधान पे है अवधान यानी attention यानी हमारा जो पढने से ध्यान हट जाता है उस पे है तो पहला आएगा थोड़ी सी सारी रिक्रिया करवाएंगे, briefly physical activities थोड़ी देर के लिए कक्षा को निलंबित कर देंगे यानी suspending the class for some time बच्चे बच्चों को ध्यान लगाने के लिए कहेंगे asking student to attentive कक्षा को खेल के लिए भीजेंगे या sending the class out for game तो इसमें काफी typical है इसमें देखना कहने से देखो हम बच्चों कहेंगे कि ध्यान लगाओ तो कहने से ध्यान नहीं लगेगा सारी रिक्रिया हम करवा सकते हैं परंतु सारी रिक्रिया में सबसे जो better option लेक्राइज में वो है खेल में यानि play way method आ जाता है जब बच्चों को खेल कूद में अब अगर ध्यान दिया जाए तो बच्चे जो है उससे अपनी energy का use कर सकते हैं तो यहां जो है इन चारों option में सबसे बढ़ी आएगा कि हम उनको खेलने के लिए भेज सकते हैं फिफ्थ आता है जब अध्यापक प्रथम बार कक्षा कक्ष में प्रवेश करें तो उसे क्या बात करनी चाहिए विद्याल्या के प्रधान अध्यापक के बारे में यानि स्कूल headmaster के बारे में बात करें वो पाठ्या पुस्तक textbook के बारे में बात करें वो या अपने और चात्रों के बारे में यानि himself and students तो better option आएगा fourth यानि अपने बारे में और विद्यारती यहां के इंदर teacher और student के बीचे में है तो इनके जो सही आएगा इसमें वो आएगा d यानि fourth option अपने बारे में बात करनी चाहिए नेक्स आता है जी महात्मा गांधी द्वारा चलाई गई शिक्षा प्रणाली जानी जाती है the education system dwelt by महात्मा गांधी is known as किस नाम से जानी जाती है बुनियादी शिक्षाई आएगा basic education system है तो इसको बुनियादी शिक्षा या वर्धा शिक्षा योजना कहा जाता ह जो गांधी जी ने दी थी बाकी इसमें व्यापसाई बाल केंदरित और हस्त कलपा शिक्षा जो है handicraft education यह नहीं आएगा यह option इसका आएगा फस्ट next आता है हमारा अध्यापक का कौन सा कारे उप्युक्त अधिकम वातावन उम्राने में मदद नहीं करता यानि कौन सा ऐसा method है जो वातावन create करने में नहीं सायता करता which is the following acts of teacher does not help in creating proper learning environment यानि शिक्षा के लिए एक वातावन होता है उसके निर्मान में कौन सा सायक नहीं है पहला आएगा बच्चों को सुरक्षा का भाव देना providing children with feeling of security बच्चों को सब्तंतरता का भाव देना giving children sense of freedom बच्चों को अन्य बच्चों की अलोचना करने देना allowing children to criticize other children ये भी गलत आएगा बच्चों को निर्वय बनाना making children fearless तो इसमें थर्ड जो है ये गलत आएगा यानि ये इसमें कोई फाइदा नहीं करेगा अगर class में बातावन बनाना है तो हमा अलोचना करने के लिए नहीं कह सकते ये गलत option आएगा इसमें नेक्स आता है निम्न में से कौन सा चात्र चात्रों के पलायन का कारण नहीं होता यहां नहीं पूचा है वीज़दा following is a not cause of trancy of students अर उचीकल विद्यालिय कारेकरम अनिंट्रेस्टिड स्कूल प्रोग्राम अध्यापका पक्षपात व्यावार टीचर्स पार्चल बहेवि यानि बहुत अधिक चुटियां too many holidays तो इसमें कौन सा कारण पलायन का कारण नहीं होगा तो इसमें a, b, c हो सकते हैं पलायन कर सकता है बच्चा चुटियों से उसे कुछ नुकसान नहीं होगा तो इसमें d option यानि fourth option आएगा यहां का कि पलायन का कारण यानि बच्चों का स सफलता का अहसास कराता है तो वह उपयोग कर रहा होता है when a teacher gives learner the sense of success यानि उसको सफलता का भाव अगर हम देते हैं तो किस सिध्धानत के तहता है ततपरता के सिध्धानत में law of readiness अभयास law practice के नाम से परभाव का नियम law effect तो इसमें c यानि third option आएगा परभाव का नियम जो और उसको करने का भाव हमारे में आता है जो चीज हमें बुरी लगती है जो चीज हमें दुख देती है उसको हम बचने का परियास करते हैं तो प्रभाव का नियम आएगा सफलता जो है यह बच्चे में सुख यानि अच्छा pleasure feeling देगी तो इससे बच्चे को प्रेना मिलेग नेक्स आता है प्रक्तिवार्थ के अंसार शिक्षा का केंद्र होना चाहिए according to nationalism the center of education should be teacher यानि अध्यापक बालक यानि child curriculum यानि पाठ्यकरम या कोई नहीं तो इसमें बालक यानि प्रक्रतिवाद और व्यावारवाद दोनों ही एक science की साखा है naturalism और behavioralism तो ये बच्चे के उपर, child के उपर focus करते है तो ऐसी सिक्षा जो बच्चे को विक्सित करती है या बच्चे का विकास करती है वो ज़्यादा better मानी जाती है next question आता है हमारा आपकी कख्षा के एक विद्यार्थी में जूट बोलने की आदत है तो आप किसके साथ कैसा वैवार करेंगे या उसके साथ कैसा वैवार करेंगे a student of your class is in the habit of telling lie यानि जूट बोलने की आदत है तो how would you deal with him उससे कैसे आप निप्टोगे जूट ना बोलने के लिए कहेंगे हम कहेंगे कि उसे tell him not to tell lie यानि जूट ना बोले वो सजा देंगे पनिश हिम उसे दंड देना उसकी उपेक्षा करेंगे उसे हम just ignore him ignore कर देंगे या फिर उसे विश्वास में लेंगे और परामर्ष करेंगे ये better option लग रहा है will take him in confidence and counseling तो विश्वास में लेकर ही हम उसके जूट की आदत को ठीक कर सकते हैं और उसको परामर्ष द्वारा उसको हम ठीक कर सकते हैं ये उसका उपजार हो सकता है next आता है प्रतिवावान बच्चों की शिक्षा के लिए सर्व से प्रावधान है best provision for the education of talented children यानि प्रतिवावान बच्चों के लिए कौन सी शिक्षन अच्छी होती है योग्यता के अधार पे समूब बनाना ability grouping यानि ability के हिसाब से उनको अलग-अलग group में डालना दोहरी कक्षा अनृती giving double promotion यानि उनको double class में आगे उनको promote कर दिया जाए कारेकरम को समरिद बनाना enriching program उसके लिए अलग से कारेकरम को हम समरिद बना सकते हैं विशिष्ट विद्यालय का प्रावधान providing special schools तो school नहीं बना सकते, school बनाना उनके लिए possible नहीं है कक्षा promotion भी गलत आएगा grouping में भी हम उसको नहीं डाल सकते हम उसके कारेकरम को हम या उसकी learning को हम समरिद यानि enriched समरिद बनाना enriched जो learning होती है उसमें बच्चा ज्यादा अच्छे से सीख पाता है तो enriching program जो है उसके लिए better option आएगा यानि third राष्टिय शिक्षानीती 1986 यानि 1986 शिक्षानीती जो है सिक्षा पर कुल कितने निवेश का प्रतिसत बताती है यानि कितना प्रतिसत सिक्षा पर निवेश होना चाहिए as per NPE 1986 percentage of national production must be invested on education यानि सिक्षा पर कितना खर्च होना चाहिए तो इसका सही answer 6 आता है 6% हमारा GDP का ratio होना चाहिए यानि GDP का कुल 6% हम अपनी education पर खर्च करें स्कूल परसाशन कमजोर बच्चों के लिए आयोजित अतरिक्त कक्षाओं में से कुछ आपको आवंटित करता है यानि एक teacher को कुछ अलग से कक्षाओं अतरिक्त कक्षाओं दी जाती हैं जो कमजोर बच्चों के लिए हैं तो एक अध्यापक के रूप में आपके क्या प्रतिकरिया होगी प्रतिवाद करेंगे कक्षा नहीं लेंगे गल्त आएगा ये निर्ने के पुनर्विचार पर आग्रह करेंगे कि दुबारा आप पुनर्विचार करें विद्यार्थियों को कहेंगे कि वे स्वयम त्यारी करें और डी आएगा इसे अपने दाइत्व के रूप में सविकार करेंगे यानि class जो है यह हमारे दाइत्व है responsibility है तो हमें responsibility या दाइत्व को समझना और सविकार करना आना चाहिए यह एक चे टीचर की निसानी होती है Next आता है हमारा अध्यापन की प्रद्दती के रूप में व्याख्यान प्रणाली के बारे में निम्न कत्रों का अध्यान करें Study the following statement about lecturing as a method of teaching यानि lecture method के उपर है व्याख्यान विदी के उपर है सूचना प्रदान करने की एक कुल कुशल विदा है Efficient method of giving information यानि इससे हम उनको information प्रवाइड करते हैं Efficient way में विद्यार्तियों को अलोचना अत्मक द्रिष्टी से सोचने के लिए प्रवापुन प्रणाली है It is efficient way of making student think critically यानि हम lecture method से बच्चों को critical thinker बना सकते हैं तो इसमें सही कौन सा आएगा वियाख्यान विदी में देखो पहला पार जो है वो ज्यादा अच्छा है यानि ये तो है confirm है कि वो सूचना देती है इसमें बच्चों की अलोचना अत्मक द्रिष्टी को बढ़ावा देने का जो सादन है ये हो सकता है ये नहीं भी हो सकता ये देखना पड़ेगा यानि व्याख्यान विदी से बच्चे अलोचनात्मक हो सकते हैं अगर हम उनको इस परकार से सिक्षित करें मुल्यों के बारे सिक्षित करें कम्यूकेशन आदी के बारे में सिक्षित करें तो ये जो है उनके अलोचनात्मक द्रिश्टी से सोचने के लिए उनको कर सकती है प्रेजित तो इसका C option ज़्यादा आएगा 3rd option A और B दोनों ठीक हो सकते हैं शिक्षिन कार्य प्रण करने से पूरुफ शिक्षक को यानि before starting to teach a teacher must यानि class शुरू करने से पहले teacher को क्या करना चाहिए चात्रों खड़ा कर देना चाहिए making student stands चात्रों को मांसिक रूप से तयार करना चाहिए making student mentally ready ये आएगा answer वैसे इसको कह देते हम mental set एक law आता है धॉर्ण डाइक में आता है mental set यानि मांसिक तयारी का नियम तो मांसिक तयारी का अर्थ होता है कि हमें class शुरू से करने से पहले या class के सुरू में हमें बच्चों को mentally prepare करना है यानि हम clean the blackboard करेंगे चुप रहने के लिए कहेंगे asking student to keep silence ये भी गलत आएगा तो इसका second second option ज्यादा बढ़िया है हमने mentally prepare करेंगे mentally attention में लेकर आएगे next आता है शिक्षन करते समय आपको लगे कि जो कुछ आप पढ़ाया है वह सही नहीं है तो आप क्या करोगे while teaching if you realize that what you have taught is not correct यानि वो चीज सही नहीं थी जो आपने पढ़ाई है तो अब आप क्या action लोगे प्रकरण अधूरा छोड़ देंगे दूसरा प्रकरण शुरू कर देंगे पहले को छोड़ देंगे दूसरा शुरू कर देंगे चात्रों से कहेंगी गलती हुई है उससे ठीक कर देंगे यानि गलती को मानना और उससे ठीक करना चात्रों को उससे ध्यान हटा देंगे यान बच्चों को बताएंगे कि कही ना कहीं गलती हुई है, मिस्टेक हुई है और मिस्टेक को ठीक करने का प्रयास करेंगे, यह ज़्यादा बढ़िया है इससे टीचर का परवा बच्चों पे अच्छा पड़ता है Next question आता है Salim, संगीत में निस्तांत है, परंतु गणित में अच्छा नहीं कर पाता गणित के अध्यापक के रूप में आप Salim को क्या कहेंगे Salim is very good in music, यानि संगीत में अच्छा है but is not able to do well in mathematics, गणित में अच्छा नहीं कर पाता As you teacher of mathematics, यानि आप गणित के teacher हो, तो आप उससे कैसे deal करोगे उससे कहोगे कि संगीत का कोई भविश्य नहीं है Tell him that music does not have future, उसे कहेंगे कि संगीत का कोई future नहीं है, ये भी सही नहीं आएगा उससे संगीत छोड़कर गणित की पढ़ाई करने को कहेंगे यानि उससे कहेंगे कि संगीत छोड़ो और गणित पर ध्यान दो Tell him to leave music and study maths, ये भी गलता हैगा उसके अभिवागों को बुला कर बात करेंगे Call his parent and talk to them फिर आता है जी, उससे कहेंगे कि वे गणित में भी अच्छा परधर्शन कर सकता है उसे गणिती अवधारना है समझाएंगे ये बड़ी आएगा Tell him that he can do well in mathematics Explain the mathematical concept to him यानि हम उसे गणित के बारे में उसकी समाधान करेंगे उसकी समस्याई देखेंगे कि उसको दिक्कत आती है या उसको easy करके बताएंगे कि वो गणित सीख सकता है और संगीत और गणित दोनों साथ साथ भी चल सकते हैं Next आता है प्रतिववान बालक की पहचान अवलोकन द्वारा नहीं की जाक सकती क्योंकि ये observation method के बारे में A talented child cannot be identified through observation Because क्यों अवलोकन वस्तुनिस्ट तक्नीक नहीं है Is a not a objective technique अवलोकन व्यक्तिनिस्ट है Is a subjective technique अवलोकन सिर्फ विशेशग्यों द्वारा किया जा सकता है Observation is used by those who are expert All the above तो इसमें देखना पड़ेगा कि Observation जो है ये कौन सा method आता है तो observation जो है वैसे subjective method आता है तो इसमें ये सारे option ठीक है यानि talented बच्चे के लिए अवलोकन में कही न कहीं दिक्कत आएगी कि ये objective नहीं है ये व्यक्तिनिस्ट प्रवेदी है और ये विशेशग्यों द्वारा की जा सकती है तो आएगा इसका fourth option एक लंबे व्यक्यान को देते हुए अध्यापक को क्या करना चाहिए while delivering a long lecture what is teacher should do यानि teacher को क्या करना चाहिए बीच में विराम लेना चाहिए should break in between लगातार बोलना चाहिए should speak continuously बीच में प्रशन पूछने चाहिए ask question in between अपनी भाव भंगिमाई बदलनी चाहिए should change on posture तो एक लंबे व्यक्यान में हम बच्चों के attention को create करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें जो इन चारों option में better आएगा वो आएगा प्रशन पूछना तो इससे communication strong होगी और interaction interaction हो सकती है तो interaction के लिए हम third option को लगाएं कि यह हम बीच में क्या करेंगे बच्चों से प्रशन पूछ लेंगे ताकि उनका ध्यान जो है उस lecture के उपर रहे next question आता है आपकी कक्षा की लड़की की रुची sports में है वह sports में अपने केरियर को बढ़ावा देना चाहते है तो आप क्या परामर्स दोगे यानि sports में रुची है sports में केरियर को बढ़ावा देने के लिए आप उसे क्या परामर्स दोगे लड़की को a girl of your class is interested in sports want to pursue her career in sports what will you suggest her तो teacher के लिए है कि लड़की को क्या suggest करेगा लड़की को कहना है लड़की का खेल जगत में कोई भविश्य नहीं है ये भी गलत आएगा कि हम कहें कि अगर लड़कीयों को कि उनका खेल में कोई भविश्य नहीं है ये उसको खुद decide करना है यानि girls have no future in sports ये भी गलत आएगा उसे अपनी अकांश्या की पूरती है तो कठोर परिश्रम करना चाहिए हम कहेंगे कि उसे कि कठिन प्रिक्शन करना पड़ेगा आपको अपनी जो गोल्स हैं उनको अचीव करने के लिए उसे सिर्फ पढ़ाई में ध्यान लगाने को कहेंगे ask her to focus only in academic ये भी गलत आएगा लड़कियों को या लड़कियों को खेलों में उत्विस्ट नहीं कर सकती क्योंकि वह सारे रिरूप से कमजोर होती है ये भी गलत आएगा girls are cannot excel in sports as they are not physically strong तो हम लड़की को कहीं भी कम कमतर नहीं आग सकते हम उसे कहेंगे कि आप ये गोल पूरा कर सकते हो पर आपको इसके लिए अधिक मैनत करनी पड़ेगी कठोर परिश्रम करना पड़ेगा तभी आप इसमें आगे अच्छा काम कर सकती है next आता है बुद्धी के लिए कौन सा कतन सत्य नहीं है यानि which is not true about intelligence बुद्धी सीखने की योगता है intelligence is the ability to learn यानि ये सीखने में मदद करती है बुद्धी समस्या हल करने की योगता है intelligence is the ability to solve problem third आएगा बुद्धी परिश्रम करने की योगता है intelligence is the ability to work hard यानि ये महनत भरा काम करने की योगता है बुद्धी नवीन परस्तितियों के साथ अनकूलन करने की योगता है Intelligence is ability to adapt novel situation तो इसमें third option जो है ये गलत आएगा कठिन परिशरों physically होता है ये दिमाखी काम नहीं है तो problem solving है learning abilities में भी help करती है और new situation में adaptability या adjustment में भी help करती है तो third इसका answer आएगा सही सरवाधिक परभावी मुल्यांकन पद्दती है Most effective evaluation method is वार्षिक परिक्षा annual examination method सपुस्तक परिक्षा प्रणाली examination with book method समेस्टर प्रणाली समेस्टर method वस्तोनिस्थ प्रशन पत्र पद्दती objective question paper method तो इसमें देखना है पड़ेगा कि कौन सा method जादा बढ़िया है प्रभावगी मुल्यांकन पद्दती मुल्यांकन में आम तोर पे जो मुल्यांकन होता है जो वार्षिक परिक्षा प्रणाली में मुल्यांकन साल में एक बार होता है इसकी भी कमी आएगी बुक के साथ मुल्यांकन का कोई पद्दती नहीं है समेस्टर में छेचे महीने के बाद मुल्यांकन होता है यानि 6 मंद के बाद दो बार मुल्यांकन होता है इसमें तो ये कुछ बैतर है वस्तूनिस्ट प्रशन पद्दती यानि objective question paper method भी अच्छी विधी है जो normally बच्चों की objective knowledge चेक करती है इससे एकदम से पता लग जाता है कि बच्चे जो है एकदम से उनको क्या आता है और वो क्या प्रकट कर पर रहे हैं या क्या वो सफस्ट कर पा रहे हैं तो इन चारों में D option जादा अच्छा आएगा question पत्र ऐसा हो जो वस्तिमनस्ट हो objective हो जिससे बच्चों की knowledge जो है सही रूप में परकट हो पाए next question आता है matching करनी है slide projector किस प्रकार की विधी है TV, charge, voice recorder slider projector क्या है visual mean है, audio mean है, audio visual है voice recorder तो यह सब हमें matching करनी है पहला आता है slide projector तो slide projector जो है आपको पता है कि यह projector जो है एक projective mean आता है जिसमें हम किसी चीज को project करते हैं तो A का 4 यानि A का 4 हो सकता है TV यह द्रिश्य सरव्य दोनों आता है B का 3 तो B का 3 आएगा chart चार जो है आपको पता है द्रिश्य साधन है तो chart एक हो सकता है C का 1 आएगा और आवाज recorder यह सिर्फ सरव्य आएगा यानि D का 2 तो इसका A answer यानि A answer आएगा जिसमें slide projector जो है projective method है projection करते हैं TV द्रिश्य सरव्य audio visual mean में आता है chart जो है सिर्फ visual mean में आता है और आवाज recorder जो है audio mean में आता है तो इसका आएगा first option next आता है पद व्यापक मुल्यांकन का अर्थ the term comprehensive evaluation means अलग-अलग समय किया जाने वाला मुल्यांकन यानि अलग-अलग समय पे हम जब evaluate करते हैं conduct several point of time अध्यापकों के समूद वारा किया जाने वाला मुल्यांकन evaluation by group of teachers लंभी अवदी के लिए test several tests for long duration विद्यारती की सम्वरीदी के sectionic और सह sectionic आयामों का मुल्यांकन evaluation of curricular और co-curricular activities तो इसमें D यानि fourth option आएगा कि बच्चों की सम्वरीदी growth क्या हो रही है educationally क्या improve कर रहे है और सह sectionic आयामों में क्या मुल्यांकन हो रहा है तो D आएगा next आता है वस्तों को करम से जमाने की शमता बालक में विक्सित होती है the capacity to arrange object serially develop in the child in which age यानि 0-2 में 2-7 में या 7-11 में या 11-16 में तो ये आती है पूर्व क्रिया यानि pre-operational stage 2-7 में आम तो और पे बच्चा जो है order में, क्रम में series में, number में क्रम आदी में conservation करने लगता है classification करने लगता है ये stage आएगी हमारी 2 से लेकर 7 वर्च में वो अंकों का भी ज्यान कर लेता है series, number और इसके अलावा वरगी करन भी करने लगता है next question आता है अधिगम स्तांतरण की योगिता को बढ़ाने के लिए ध्यापक को नहीं करना चाहिए for enhancing the ability of transfer of learning the teacher should not क्या नहीं करना चाहिए स्वैकरिया को प्रसाहित करे encourage self activity ये तो करनी चाहिए रटनी की प्रिविर्ती को प्रवसाहित करना चाहिए ये गलत आएगा encourage the habit of rote learning ये गलत होता है सूज द्वारा सीखने का विकास करेंगे developing habit of learning by insight ये ठीक होता है समानी करन यानि emphasis on generalization तो इसमें second option जो है गलत आएगा generalization भी अच्छा होता है इससे बच्चा जो है कोई भी चीज आती है उसको परकट कर पाता है सूज gestalt आता है या inside theory वो भी अच्छी आती है learning में gestalt भी कह देते हैं और sweat यानि self activity भी अच्छी आती है तो second जो है वो गलत आएगा second option जब कोई बच्चा किसी सब्द का गलत उच्चारण करता है तो आप क्या कहोगे यानि कोई बच्चा गर गलत बोलता है यानि when a child mispronounce a word what will you do उससे कहेंगे कि मत बोलो तो मत बोलो tell, don't say like this सुद उच्चारण बताएंगे tell the correct pronunciation गलत उच्चारण के लिए डाटेंगे rebut the child for wrong pronunciation ध्यान नहीं देंगे ignore कर देंगे उसे तो इसे हम second option आएगा सुद उच्चारण कैसे उसको सही तरीके से properly उसको उच्चारण करना है वो चीज बताएंगे तो आकी बच्चे में सुधार हो पाए next आता है प्रभावी और सवल नितरत का अधार है यानि एक अच्चे लीडर में effective और successful तरीके से अगर वो leadership करता है तो उसमें कौन-कौन से गुण होने चाहिए परसंसा, appreciation समू का हित यानि interest of entire group यानि group को represent करे वो समू की सेवा, service of group यानि group की सेवा और स्वय का हित, self-interest तो एक अच्चे लीडर में समू की सेवा और समू का हित ये दो option ज़्यादा अच्चे आते हैं सम्पून जो समू है उसका हित हित में सब कुछ आजाएगा हित में सेवा भी आजाएगी तो B option या second option आएगा कि वो समू के हितों को ध्यान में रखे अच्छे गुणों का विकास के इस परकार से किया जा सकता है उसे अच्छी नागरिक्ता पर भाचन देके by lecturing lecture method में आता है them on good citizen कि वो good citizen बने बोल कर बताएंगे उसे उसे या उन्हें राष्टिय नायकों से परिचित कराएंगे by familiarize them with national heroes उन्हें कतिपे सामुदाइक सेवा कारेग में आवंटित करेंगे by assigning them some community service work उन्हें भारतिय सम्विधान से परिचित कराएंगे by familiarizing them with Indian constitution उन्हें बताएंगे कि भारतिय सम्विधान में को जाने हैं वो तो इसमें हम उनके जो भारत के राष्टिय नेता रहे हैं या महान नेता रहे हैं जिन्होंने देश की सबतंतरता के लिए कारे किया तो उनके जीवन चरित्तर के बारे में उनको परिचित कराएंगे थे पेडगोगी के थे यह पीजीटी का एक्जाम था तो common होता है पीजीटी में सभी एक्जाम में यह 30 marks common होंगे तो यह H.T.E.T. में आयो हैं और 2017 में आप इन कुश्चन को देखकर कुछ गेस कर सकते हो की कैसे कुश्चन जो एक्सपेक्टेड हो सकते हैं तो कैसा लगा लेक्चर आपको लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद थाले तो करें स सब्सक्राइब करें धन्यवाद झाल झाल झाल